हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका raveena's kitchen में। आज मैं आपके लिए खरबूजे से बनने वाली एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। इस रेसिपी को आपने इससे पहले नहीं ट्राई किया होगा तो इसे बनाना बिल्कुल आसान है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दूध ले लिया है। दूध मैंने यहाँ पे आधा लीटर लिया है और इसको हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। आप अपने हिसाब से दूध कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं चार बड़े चम्मच चीनी डाल दूँगी। चीनी भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको हम अच्छे से बॉईल आने देंगे, उबाल लेंगे दूध को। तो बस इसी तरीके से आपको पका लेना है दूध को। चीनी आप अपने हिसाब से डाल दीजिए। अब मैं इसमें दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल दूँगी। दूध में या पानी में घोल कर आप डाल सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और दूध को हम मीडियम फ्लेम पे गाढ़ा होने तक पकाएंगे। काफ़ी अच्छे से इसको गाढ़ा कर लेंगे। तो देख सकते हैं पूरा डाल दिया है मैंने यहाँ पे और मिक्स करेंगे, इसको गाढ़ा होने तक पकाएंगे। अब मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगी इसमें खरबूजे का पेस्ट। तो हमने यहाँ पे खरबूजे के बीज और छिलके निकाल कर मिक्सी में डाल के इस तरीके से पेस्ट बना लिया था, डाल देंगे इसमें। तो बस इसी तरीके से आपको डाल देना है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और एक मिनट के लिए बस हम इसको पका लेंगे। बिल्कुल भी आपको ओवर कुक नहीं करना है। अगर आप इसको ज़्यादा पका लेंगे तो खरबूजे का इस रेसिपी में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा और ये ज़्यादा पक जाएगा। तो बस इसको ठंडा करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और दो से तीन घंटे के लिए इसको फ्रिज में रखेंगे ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे दो से तीन घंटे हो चुके हैं, निकाल लेंगे। और इस तरीके के जो सब्ज़ा सीड्स आते हैं इनको फालूदा सीड्स भी बोला जाता है, थोड़े से पानी में भिगो कर रख देंगे, दो चम्मच डाल देंगे, अच्छे से इनको मिक्स करेंगे। तो बस हम इसमें एक से दो चीज़ें और डालेंगे। तो बस इस बात का आप ध्यान रखिए, एक मिनट से ज़्यादा आपको इसको पकाना नहीं है, तुरंत ही आप गैस को बंद कर देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच फ्रेश क्रीम डाल देंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें कंडेंस मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दोनों में से आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। और इनको डालने के बाद इसका जो टेस्ट है वो चार गुना बढ़ जाता है फ्रेंड्स। एक बार आप इस रेसिपी को बनाकर देखिए, एकदम क्रीमी और बहुत ही टेस्टी आपकी रेसिपी बनकर तैयार होगी। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, थोड़े से इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे कटे हुए काजू और बादाम का इस्तेमाल किया है। ड्राई फ्रूट डालना इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसमें डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो डाल देंगे इसको और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो रेसिपी है वो बिल्कुल बनकर तैयार है और इसको ठंडा ठंडा ही इसको सर्व करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तरीके के गिलास ले लिए हैं और इनमें हम डाल देंगे। तो बिल्कुल झटपट से बनने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिए। गर्मियों का सीज़न है, सभी के घर में खरबूजे आते ही हैं, तो एक बार इस तरीके से कुछ नया ट्राई करिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो एक बार आप इसको मेरे तरीके से, मेरी रेसिपी से ट्राई ज़रूर करिए। थोड़े से गार्निशिंग के लिए यहाँ पे खरबूजे के पीसेस लगा देंगे इस तरीके से कट करके, और थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देंगे।
तो बस इसी तरीके से आपको डाल देना है। इससे क्या होगा, जो हमारी रेसिपी है बिल्कुल मार्केट जैसी रेस्टोरेंट स्टाइल में इसका लुक आएगा। देख सकते हैं फ्रेंड्स, जिस तरीके से हम किसी भी रेस्टोरेंट में जाके मिल्क शेक पीते हैं, फ्रूट पंच मंगा के पीते हैं या कोई भी ड्रिंक मंगा के पीते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी क्रीमी और बहुत ही टेस्टी खरबूजे की बनकर एक नई रेसिपी बिल्कुल तैयार है, झटपट से बनने वाली। तो बनाइए इस रेसिपी को बिल्कुल भी देर ना करते हुए। एक बार बनाएंगे तो मार्केट से लाना भूल जाएंगे कोई भी मिल्क शेक या कोई भी ड्रिंक। तो एक बार ट्राई ज़रूर करिए, बच्चे हो या बड़े सभी को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो एक बार ट्राई ज़रूर करिए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।